हे गाईस कैसे हैं आप लोग स्वागत आपके बहुती जबरदस वीडियो में जहां पर आज हमारे पास है वनप्लास बुलेट वैलेश जी टू जो की कल ही फास्ट सेल में गया था और आज आप लोग वीडियो देख रहे हैं कल सामकों मैं एक वनप्लस के स्टोर में गया था सब कोच मैं आपको बताना जा रहा है अगर आप आप अल्डेडी एक वनप्लस का नेक बेंड वूस करें तो क्या आपको अग्रेड करना चाहिए या फिर नहीं बो भी मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूँगा अगर आप इसके बार में इंटेस्टेट तो वीडिय तो बहुत जा एक्साइटिड हो इसका एक्सप्रियेंस आप लोगों के साथ सेयर करने के लिए तो अगर सबसे पहले बात कर उसके डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बार में तो भाई एक्जागली सेम डिजाइन ही आपको मिल जाता है जो कि हमने आपने आल्डेडी क्वालिटी वो आपको अच्छा मिल जाता है बहुत स्ट्रॉंग में ऐसा नहीं कहूंगा और जो सारा प्लास माइनस के साथ साथ आपको मल्टी फंक्शन बटन मिलता है तो अगर आप कॉल को रिसीब करना चाहते है तो सिंगल प्रेस में कर सकते है साथ ही म्यूजिक को प् करके या एफिस्विच करके यूस नहीं कर सकते है आपको मैनॉली यहां पर कनेट करना पड़ेगा इसके लबाँ नीचे के साथ में आपको यहां पर USB Type-C का पोड़् मिल जाता है उपर के साथ में आपको यहां पर माइकरो प्लास का ब्रैंडिंग मिल जाता है और उपर का जो neckband है वो आपको यहाँ पर silicon का मिल जाता है बहुत यहाँ soft है अगर आप इसको pocket में वरके कहीं पर carry वगरा करना चाहते है तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा OnePlus का हमेशा से ही बहुत ज़्याँ soft है और वो भी अपने बाप से लिया गया एर टिप्स है मतलब कि OPPO INC M32 का जो एर टिप्स है वो exactly same एर टिप्स यहाँ पर यूज किया गया भाई बेटा तो बाप कहीं माल यूज करेगा तो उसी एर टिप्स को यहाँ पर यूज किया गया एर टिप्स बहुत ज़्या soft है और यह जो डिजाइन है वो बहुत ज़ा comfortable है बहुत अच्छे से आपके कान के अंदर fit हो जाता है यहाँ पर कोई भी active noise cancellation का support तो नहीं मिलता है बाट जब भी आप इसको कान में पहन लेते है तो हाँ active noise cancellation नहीं मिलता है बाट passive noise cancellation आपको यहाँ पर मिल जाता है और यह जो डिजाइन है वो बहुत जा comfortable है अगर continuous लिए आप 7-8 घंटा भी यूज करते है तो भाई आपको कोई भी problem नहीं होगा आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा आपको एक बार भी फिल नहीं होगा कि भाई आपके नेक के उपर कुछ रखा हुए तो यह आपको काफी light weight यहाँ पर मिल जाता है और यहाँ पर आपको IP55 का rating मिलता है तो अगर आप gym purpose पर या फिर रणिंग के टाइम पर इसको यूज करते है तो sweat या फिर water लगता हालका फोल का तो उससे आपको कोई भी problem नहीं होगा अब्याती जो मेरी आवाज सुनता है कि ए रेकोडर है वान प्लस बुलेट बी टू के स्माइक से और मैंने मेरे दूसरे नमर पर कॉल कर दिया है तो यहां पर actually receiver end में किस तरह का call quality में आप इस टेस्ट के बार्दम से अच्छी समझ सकते है जो call है वो receiver end में ही रेकोड दे जा रहा है और में यहां पर आउचएड लाए तो noise को यह किस तरह से cancel कर पाद है वो आप इस टेस्ट के बार्दम से अच्छी से समझ सकते है बहुत सर यूजर है सिर्फ calling के लिए ही neckband को purchase करना पसंद कर और मैं भी personally calling के टाइम पर neckband को use करना ही prefer करता हूँ तो यहां पर आपको AI noise cancellation का support मिल जाता है और आपने देखा वीडियो में जो call quality वो आपको बहुत ही अच्छा यहां पर आपको मिल जाता है जो पिछे से track वगरा गुजर रहा था उसके noise को भी exactly cancel कर रहा था और मेरा जो voice है वो भी constantly same frequency से ही आ रहा था ऐसा नहीं कि मेरा voice को भी यह low कर दे रहा था तो calling quality जो आपको यहां पर बहुत ही जबरदस मिलने वाला है 220 image के एक battery को यहां पर use किया गया है और company के तरब से music playback time job वो 30 घंटे का बताया गया है कल रात करीब 11 वजे से इससे मैंने music play करके छोड़ दिया था और जब तक मैंने सुना था बो छोड़ दीजे पाकी समाई भी मैंने continuously music इसमें on रख दिया था 70-80% volume में तो करीब सारे 8 घंट में सिर्फ 20% battery drop होता है तो भाई काफी तगड़ा मुझे इसका battery backup लगा है हो आज के दिन पर हजार बारा सो रोकल का भी जो neckband आ रहा है उसमें भी आपको Bluetooth 5.2 का support मिल रहा है बट यहां पर आपको Bluetooth 5.0 का support मिल रहा है तो यह चीज़ मुझे अच्छा नहीं लगा 5.2 डेफिनेटली होना चाहिए था बट जो connectivity आपको यहां पर काफी अच्छा मिल ज आपके mobile के साथ यह connect हो जाता है जैसे आप फिर से एक साथ में रख देते तो यह disconnect हो जाता है और यह काफी fast connect हो जाता है इसमें मुझे कोई भी problem face करना नहीं पड़ा बठा एक चीज़ मैं यहां पर और और भी कहना चाहूंगा OnePlus का एक चीज़ मुझे अच्छा नहीं लगत तो भाई यह चीज मुझे अच्छा नहीं लगा अगर आपको देना ही है अगर आप उसको showcase कर रहे हैं तो सभी यूजर के लिए करो ऐसा मतलब क्या logic हुआ तो फिर यह भी नेक बैंड को आप बोल सकते थे कि भाई यह सिर्फ OnePlus के यूजर के लिए बाकी mobile पर यह support नहीं कर लिए तो भाई यह कैसा सीन हुआ चीटिंग करता है तू चीटिंग चीटिंग करता है तू और भी एक चीज है जो कि ऐसा किया गया वो मैं आपको आगे जाके बताऊंगा दोस्तो इस वीडियो के लिए कापी मैनत करना पड़ा है कल रात नाइट डूटी था और सुभा आ सबसे बड़े ड्राइवार को यूज किया गया और इससे पहले चुटिंग बुलेट जी ओलेस बेस एडिशन था उसमें 9.2 के ड्राइवार को यूज किया गया था तो इचले साउन का लाउडनेस आपको कैसा मिलते है वो सबसे पहले टेस्ट कर लेते है यहां पर आपने देखा कि जो लाउडनेस आपको यहां पर काफी अचा मिलेता अगर आप आउटडोर में यूज करेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम ने होगा मैंने आउटडोर में जाके टेस्ट किया है इसको इसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ बट अगर पात कर उसके sound quality के बार में तो यहां पर 12.4 mm के driver को तो यूज किया गया बैट उसे वाई से मुझे कुछ खास डिफरेंस यहां पर नोटिस नहीं हो अगर मैं पूराना वर्सन के हिसाब से compare करो यहां पर एक चीज जो मुझे बहुत ही जबर्दस लगा है वो है इसका base का quality भाई काफी punchy यहां पर आपको base मिलता है और जो base का quality है जो sharpness है वो बहुत ही तगड़ा आपको मिल जाता है अगर आप एक base लबर है तो भाई आँक बंद करके आप इसको purchase कर सकते है और साथी जो troubles है जो vocals है वो भी आपको काफी अच्छा मिल जाता है बट अगर आप इसक बहुत पंची दिया गए और जो troubles है वो आपको थोड़ा सा यहां पर कम मिल जाता है बठा ऐसा नहीं कि मैं आपको बोल रहा हूं कि एकदम भी आपको यहां पर नहीं मिलता है या फिर खराब है मैं जस्ट आपको compare करके बता रहो पुराना version से अगर आप compare करेंगे या फिर करेंगे तो इसका जो trouble का quality आपको यहां पर better मिल जाता है बट इसमें base आपको better मिलता है तो अभी आपके उपर depend करते है अगर आपको base चाहिए तो आप इसके साथ जा सकते है या फिर अगर आपको trouble चाहिए तो इसको मैं recommend करूंगा हां इन दोनों का एक definitely comparison वीडियो आएग है तो यहां पर आपको 94 millisecond का low latency mode का support मिलता है मेरे पास oneplus का mobile नहीं है तो मैं उसको test करके तो नहीं दिखा सकता normally android mobile पर कितना latency आपको मिलता है चले boom मैं आपको यहां पर test करके दिखा देता हूं यहां पर आपने देखा कि हलका सा latency मिल जाता है तो अगर आप gaming purpose पर इसको use करना चाहते हैं तो यहां पर इसको recommend तो मैं नहीं करूंगा अगर आप casual gaming करना चाहते हैं तो आप इसके साथ कर सकते हैं बढ़ प्रो गिमार के लिए definitely नहीं है अगर आप oneplus का mobile use करते हैं तो company के मताविक latency जो भी हाँ पर कम मिलेगा तो भाई यह चीज मुझे oneplus का अच्छा नहीं लगता है अगर आपको देना ही है तो सभी brand के लिए दो भाई आपको सिर्फ oneplus के mobile पर ही देने का क्या वाइदा oneplus bullet wireless G2 आपको दो color option मिल जाता है magical black and beam blue इस बार reverb red जो color था ना वो मुझे oneplus का बहुत अच्छा लगता था कि यहाँ पर नीचे का जो wire है वो red color का बट इस बार वो color यहाँ पर launch नहीं गया गया तो जो भी आपको color पसंद है उसको आप purchase कर सकते है best bank link आपको नीचे description मिल जा जाएका तो उसका भी link आपको नीचे description मिल जाएका आप उस app को download कर सकते है flip cut का ही एक app है तो दोस्तों कर फाइनली बात करूँ oneplus bullet wireless Z2 आपको purchase करना चाहिए या फिर नहीं तो भाई यह एक ऐसा नेक band का upgraded version है जो कि बहुत ज़दा popular है अगर आप market पे निकलेंगे ना तो maximum user के पास देखेंगे गले में oneplus bullet Z based edition को जूलता हुआ तो भाई यह जो standard already oneplus ने set कर दिया है इसको आप उससे थोड़ा सा उपर कह सकते है बहुत उपर आप नहीं कह सकते है क्योंकि यहां पर कुछ खास extra features का use नहीं किया गया जैसा कि हमें realme birds wireless 2 में मिलता है ANC हो गया या फि switch features आपको यहां पर मिल जाते है इसका price भी आपको sale के time पर 2000 रुपए के अंदर मिलते है ऐसा नहीं कि इसका price 4000 रुपए है और मैं आपको ऐसे ही बता रहा हूँ तो यह सारा चीज भी इसके अंदर दिया जा सकता था पर oneplus ने ऐसा नहीं किया अगर आप लंबे समय तक यू करना चाहते हैं online class बगरा के लिए आप लेना चाहते हैं तो आप definitely इसके साथ जा सकते हैं under 2000 रुपेस में बहुत ही तगड़ा मुझे इसका quality लगा है बट हाँ अगर आप gaming करना चाहते हैं नेने features को use करना चाहते हैं तो हो सकता है कि यह आपके लिए perfect ना हो हर product हरे के लिए आज के दिन पर बट हाँ अगर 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 आप oneplus bullet z based edition को use करें और आप इसमें upgrade होना चाहते है sound quality के बारे में especially तो यहाँ पर मैं आपको recommend नहीं करोंगा कि आप इसके साथ जाहिए क्योंकि भाई उसका sound quality नहीं है बो मुझे बहुत ही तगड़ा लगा था वीडियो को like करने के साथ comment करके मुझे बताना मत भूलेगा कि oneplus के साथ आप किसका comparison वीडियो देखना चाहते सब neckband मेरे पास है तो मैं comparison वीडियो definitely लाओंगा आप लोग जिसका comment जदा करेंगे उसका वीडियो सबसे पहले आएगा तो बताना जरूर नीचे comment करके और अग आपको notification मिल जाएगा तो चलिए मिलता है नेक्स वीडियो में तब तक लिए goodbye thank you so much वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद